सो गाइस आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ कि हम लोग कैसे बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक हेयर्स और सॉरी रियलिस्टिक फेस को शेडिंग पेंसिल से शेड कर सकते हैं। तो let's start it. तो फर्स्ट आपको बिल्कुल लाइट टू डार्क चलना होगा, तो इसलिए आपके ड्राइंग में जो शेडो इफेक्ट तो बहुत जल्दी जल्दी अच्छे होंगे, बहुत ज़्यादा और जल्दी हो हो गए। तो मैं टू एच से अभी लाइट शेड करूँगा, टू एच मैं यूज़ करने वाला हूँ टॉम्बो मोनो की। तो अभी चलिए इसका ये वाला पोर्शन को करते हैं। अब जब भी कोई ड्राइंग करे बहुत ध्यान से शेड कीजिए तो वो और अच्छा बनेगा, उसमें और अच्छा लुक आएगा। देख सकते हैं बहुत ध्यान से पेशेंसली और बिल्कुल अच्छी तरह शेडिंग किया तो बिना ब्लेंड करके भी कितना अच्छा लुक आ रहा है। तो आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा लुक आने लग। अब हम लोग इसे ब्लेंड करते हैं। और मैं ब्लेंड के लिए मैं यूज़ करने जा रहा हूँ मेकअप ब्रशेस। ये मेकअप ब्रशेस ब्लेंडिंग के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं और ये मेकअप ब्रशेस के अच्छे स्टोर से नहीं खरीदना होता, सिर्फ आपको एक कॉस्मेटिक शॉप या फिर किसी जगह में जाके हो सकता है। ये ये इजीली अवेलेबल है हर जगह और कोई भी क्वालिटी की ब्रश ब्रश आप ले, ऐसी होनी चाहिए ब्रश कर्व आगे से। तो कर्व होती है तो हम लोग बहुत अच्छी तरह इसको कर सकते हैं, हार्ड भी होने चाहिए तो और भी अच्छी तरह हम लोग इसे कर सकते हैं। तो देखिए मैंने टू एच इसको शेड कर दिया है और आपको फेस से मैच भी करना, ऐसे नहीं कि आपने एक जगह शेड किया फिर दूसरी जगह उसे डार्क शेड आ गया, ऐसे नहीं, आपको बिल्कुल सेम तरीके से करना पड़ता है। तो अब मैंने फ़ोटो में मैं देखता हूँ कि कहाँ पर क्या कैसे हो रखा है ये। तो मैंने फ़ोटो में देखा कि ये जगह लाइट है, बीच बीच में कहीं पर थोड़े से डार्क एरियाज है। तो मैं यहाँ तक पूरा पहले थोड़ा सा लाइट कर लेता हूँ। सो देखा मैंने वो, वो वाला पोर्शन भी कंप्लीट कर लिया। अब इसके ऊपर हम लोग शेड करते थोड़ी सी डार्क पेंसिल से। एच पेंसिल मैं यूज़ करने जा रहा हूँ।
तो एच पेंसिल हमें कहाँ यूज़ करना जहाँ थोड़ा थोड़े से शेडो इफेक्ट्स आ रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर, फिर थोड़ा सा यहाँ पर यहाँ पर एच अभी यूज़ करूँगा मैं। तो फ़र्स्ट जो मैंने फ़ोटो में देखा, यहाँ पर है थोड़ा सा, मैं यहाँ पर करूँगा। जैसे टू एच में करा है मैंने, वैसे ही मैं करूँगा पूरे बॉडी में तो अच्छा लुक आएगा और शेडिंग भी बहुत अच्छी होगी। आप भी जो ऐसे रूल्स फॉलो करें तो आप भी अपनी ड्राइंग बहुत ज़्यादा अच्छा कर सकते हो। तो अब यहाँ से एक छोटी से ऐसे है कर्व तो आप लोग देख सकते हो, मैंने कर्व भी लगा दिया है। अब यहाँ पर थोड़ा सा और डार्क करना। ये वाला जो पोर्शन है, यहाँ पर थोड़ा सा डार्क होगा। फ़ोटो में ये वाला जो पोर्शन है थोड़ा सा डार्क है, इसलिए मैं डार्क कर रहा हूँ यहाँ पर, वरना आप लोग जैसे देख सकते हो यहाँ पूरा वाइट छोड़ा क्योंकि वहाँ पर लाइट आ रही, इसलिए मैंने वहाँ पर पूरा वाइट छोड़ा हुआ है। तो देख सकते हो कितना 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 अच्छा सा लुक आने लग गया कितनी ज़्यादा स्मूथ शेडिंग हुई है यहाँ पर, अच्छा भी लग रहा है देखने में, अट्रैक्टिव भी है बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पर अभी देख सकते हैं मैंने पूरा शेड कर लिया है। अब मैं लेने जा रहा हूँ सिक्स बी डार्क एरियाज को शेड करने के मैं सिक्स बी यूज़ कर रहा हूँ स्टेडलर की, और बाकी जो मैंने अभी यूज़ किया वो बयान और टॉम्बो की थी, और ये अभी स्टेडलर मैं डार्क एरियाज में करने जा रहा हूँ। तो यहाँ यहाँ थोड़े से डार्क एरियाज है, यहाँ पर थोड़ा कर्व है। तो अब यहाँ से मुझे ब्लेंड करना है तो थोड़ा सा इधर भी ले आते हैं इसको, तो ब्लेंड हो जाएगा ये। अभी जब हम लोग इसको करेंगे तो इजीली पूरा ब्लेंड हो जाएगा। ये देख सकते हैं स्किन के साथ ही मिक्स हो गया। चलिए इसके आईब्रोज बनाते हैं थोड़ा सा। तो आईब्रोज के लिए हम पहले मैं इसमें भी टू अच्छी करूँगा क्योंकि हमें दिखाना है कि थोड़ा सा हेयर्स मतलब हेयर्स के पीछे भी स्किन है। तो मैंने आईब्रोज भी कर दिया, इसको थोड़ा सा ब्लेंड करते हैं हम लोग। और इसके ऊपर हम लोग करते हैं टू एच, सॉरी हम लोग इसके ऊपर करते हैं सिक्स बी। तो सिक्स बी मैं अभी हेयर्स बनाने में ज़्यादातर यूज़ करता हूँ और आईज़ का शेडिंग के लिए। तो चलिए अब यहाँ से सिक्स बी का काम करते हैं।
तो यहाँ से मैं ऐसे स्ट्रोक्स ले लेके जा रहा हूँ धीरे धीरे वहाँ पर। यहाँ देखो, यहाँ पर थोड़े हेयर्स नहीं तो यहाँ पर छोड़ दूँगा मैं। तो यहाँ से, यहाँ पर नहीं थे हेयर्स, इसलिए मैंने थोड़ा छोड़ दिया वहाँ पर। अब वहाँ पर मैं लाइट पेंसिल से तो शेड करूँगा। यहाँ पर थोड़ा बहुत लाइट लाइट शेड करना है मुझे। थोड़ा सा थोड़ा सा हेयर्स बाहर भी निकाल देता हूँ। ये ये हो गया। और थोड़ा हेयर्स को बहुत ज़्यादा ब्लेंड नहीं करते, हेयर्स को थोड़ा सा ब्लेंड करते हैं। तो ये मैंने ब्लेंड कर दिया, थोड़ा सा मैंने ब्लेंड कर दिया यहाँ पर। सो गाइस आपने देखा कितना ज़्यादा अच्छा स्किन बना है, आईज बने हैं इसके। सो गाइस आपको जो ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नहीं हो तो प्लीज़ subscribe कर दीजिएगा और अपने सारे सोशल नेटवर्क्स में शेयर भी कर दीजिएगा। और मैं आपको एक ऐसी नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो मिलता हूँ। So thanks for watching.